ड्रेस कैसी है? क्या बोलते हूँ? क्लासी. ग्रेट. इसके भी पैसे आपको देने है. ओके? सर, डील कैंसिल हो गई न? लेकन क्यो? डील ओके है क्या? हाँ. तुम्हे मेरे बारे में कुछ चीज़ा जाननी होगी. नहीं तो काम बिगड़ जाएगा. मुझे रफी सहाब के गाने पसंद ही. क्रिकेट में सचिन से ज़ादा मुझे द्रवड बसंद है. वाट? सचिन से ज़ादा द्रवड पसंद है? तुमसे तो मैं कभी शादी ना करू? मुझे बीटल्स भी पसंद है. बीटल्स? Of course, आपके जमाने का famous band है अच्छा, आप perfume मनाते हैं न, favorite fragrance कौन सी है? अगर साच कहूं तो वो चंदन की और Amazon में मिलने वाला वो एक अगर आपसे कोई यह सवाल करें, तो बहुत romanticly बोलना, मेरी fragrance आपको पसंद है, समझे? Intelligent हो वो तो मैं हूँ, अब आप मेरे बारे में जान दीजिए इसकी कोई ज़रूरत नहीं है क्यों? मेरी family तुम्हारे बारे में कुछ नहीं जानती, अगर वो कुछ पूछेंगे, जो मन में आएगा बता दूँगा, तुम बस हाँ, हाँ, बोलते रहना, समझे? हम, जो हुकूम मेरे आका हम उसे सारे मसाले पता होनी चाहिए, बस मा बाकी दहीं दूद सहम आओ बीटा, आओ, आओ ना और एज़ कुए। बंब हमतिका को उना... एक मिनिट, मैं बताती हूं.. आप संगीता जी है.. आप में सवतने स का थे फाइंडान्य विश्टशल देपार्ट्मेंट देखती है.. आप है संगीता जी के हसrá कुरून.. और आप है सवर्णा और आप है सवर्णा जी के हस्बंट और आप है श्वेता के हस्बंट पर यह सब कैसे जानती हो तुम जिस में लोगों के बारे में हम सर्च कर सकते हैं बहुत स्मार्ट है ना सच में मुझे नहीं नगा था सैम का ऐसे लड़की मिलेगी अवंतिका या आओ अवंतिका मा मा क्या नाच्यों मदर आयू किदिंग मी आप इतनी यंग लग रही हो मुझे लगा आप फैमिली फ्रेंड हैं कोई बात नहीं बिटा कभी कभी लोगों को लगता है कि मैं इसके ब यह पहली बार घर आई है इसे साड़ीत देनी पड़ेगी है ना यह मुझे ऐसे भी अच्छी लगी तो फिर फादू ड्रामा करने की क्या ज़रत बस भाई इसे शादी कर ले और कुछ नहीं अच्छा है मैंने ट्रडिशनल कपड़े नहीं बहने तुम क्या करती हो बिटी आंटी मैं वैसे तो वेट्रिस का काम करती हूं बट आएम पोएट अपनी फर्स बुक पब्लिश करवाने की कोशिश कर रहे हूं कवीता लिखती है ना इतनी इस डिफरेंस के बाद भी दोनों की जोड़ी कित्टी अच्छी लग रही है चलो भाई की पसंद जबर गई तुमारे घरवालों को तो पता है ना तुम दोनों के बारे में मैं इसलिए पूछ रही हूं क्योंकि तुम दोनों के बीच ओम्र का काफी गैप है मेरे ममी पापा इंडिया में रहते हैं मैंने लगबग आट नाव सालों से उनसे बात नहीं की ओ ओ तो उन्हें कोई परिशानी तो नहीं होगी ऐसा नहीं है उनके लिए तुम्हें परिशानी हूं इसलिए जब मैं आपकी फैमली को देखती हूं तो हुआ सिर्ण परिशानी हूं नशी बात है कि और किया टी हूं एक पात बात है पहले मुझे एक confusion था सांग को लेकर, लेकिन ऐसा खाना खा कर लग रहा है कि अब तुम मैं इसी से शादी करूँगी तुम यहां कभी भी आ सकती हो बेटा, जब भी तुम्हारा दिल करे मुझे शक है क्या यह तुम्हारे लिए सही होगा या नहीं मुझे लगता है इस बारे में इसे बात करनी चाहिए थांक यू आंटी, मुझे यहां आकर बहुत अच्छा लगा, आप सब लोग बहुत स्वीट हो, I had such a lovely time शादी का मौरत निकलवाने की सोच रहे हूंगा, good, by the way, two hour ten minutes हो गये है, तो third hour का चार्ज लगेगा कितनी अच्छी थी, क्यों, कैसी लगी सबको, बहुत अच्छी दो हफ्तों में वो इंडिया जाने वाली है, छे महिने तक वापस नहीं आएगी, तो इसका मतलब समझे तो आप दो हफ्तों पिशानी जाने वाले हो हेलो बोस, ये इतना असान नहीं है, हम बहुत करीब हैं, आपको एंट्री मारनी ही होगी, पीज बोस सर्。 दिशावर, सर्. वो हमें यहां से जाने नहीं देगा तो क्या करें सर यहां से निकलने का एक ही रास्ता है कौन से रास्ता मैं सिर्फ तीन तक गिन होगा ठीक है तुम उस रास्ते से भागए मैं बोस साथ में जाएंगे वो बहुत खतरना है बोस तुमने अभी तक अपने गन तक नहीं चलाई गन तो मेरे पास है भी नहीं आप बिल्कुल सरी कह रहे हैं बॉस लेकिन बॉस मैं आपके लिए अपनी जान भी दे सकता हूं बॉस ये वक्त एमोशनल होने कर नहीं है सर ठीक है वन टू ट्री फॉर्ट फ़फ शिक्स एइ थीज एड बॉस पस्रेड़ी एक दो थीन भॉइ पसवाज आप यह खने इस राश्ते सहबहगिे ना किजो तुम आवी तक प्लांस अभट निपाये हुआ किए एवह बॉस प्लीज इन्हें मेरी सेफटी की जरा भी चिंदा नहीं है दो साल से मैं इनका प्ये हूँ पर हमेशे इनकी जहां से मैं आ ही जाता हूँ आप लोग यही सोच रहे हैं ना कि इन मामूली से फूलों के लिए मैं इनका गुलाम बना हुआ हूँ पर मैं आपको बता दू कि सुगंद को महसूस करना इनका जुनून है इनके घर में लैब है मेरा मतलब परफ्यूम लैब परफ्यूम बनाने में मेरे बॉस पूरे यूरोप में फेमस है बूची गलूम, रोबो बकानो सैल्वन क्लीन जैसे बहतरीन ब्रैंड्स को मेरे बॉस ने ही बनाया है मुझे एक केले की ज़रूरत है सॉरी बॉस, जो आखरी बचा था वो तो मैंने खा लिया शायद किचन में है कोई चांस नहीं है बॉस, पूरे घर में तो गया लैब में भी एक भी केला नहीं बचा बॉस का ये टैलेंट मेरे लिए मुसीबत बन गया है इनकी सुमने की शक्ती भालू से भी तेज है वेरी पावर्फुल नोज उस डस्ट बिन से कुछ बवा रही है इसमें सड़े हुए केले हैं बॉस क्या हुआ बॉस, एक चीज तो भूली गया क्या चीज वो मास्क देना अभी देटा हूँ आपने मुझे पहले क्यों नहीं बता है बॉस बॉस का ये स्पेशल टैलेंट कभी कभी बहुत बड़ी प्रोब्रम खड़ी कर देता है ये खुश्बू के प्रेमी है और हमेशा गंडी बद्बू से दूर भागते हैं बॉस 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 क्या हुआ बॉस क्या हुआ असपास कुछ मचली पका रहा है बॉस या कई किलो मेटर तो इंसान तो क्या घर भी नहीं है मेरे बॉस की एक और खासियत है इन्हें सब कुछ वेल मैनेज़ चाहिए घर में फरनीचर से लेकर तकिया तक सब कुछ सेट होना चाहिए उनकी अपनी अपनी जगहे पर खाने पीने के मामले में भी इन्हें सफाई बहुत पसंद है अगर प्लेट में ज़रा से भी गंदगी हो तो खाना इनके गले से उतरता नहीं है इसलिए मेरे बॉस हमेशा डिस्पोजिबल प्लेट और कपका इस्तेमाल करते हैं इनकी लाइफ में हर चीज यूज और थो है वैसे तो मेरे बॉस एक नंबर के संकी है पर इनका दिल बहुत अच्छा है बॉस की कहानी से पहले आपको इनके दादा जी के बारे में कुछ जानना पड़ेगा तो चलिए फ्लैश बैक में 1928 में एक अंग्रेज भारत से कुछ मज़दूर बिटिश ले गए ताकि वो वहाँ पर एक बिकार सा पुल बना सकें उन्ही में से एक थे मेरे बॉस की दादा जी आते समय उस शिप के कैप्टन की मौत हो गई वैसे वो कैप्टन बहुत ही बलमाश था सारे हिंदुस्तानियों ने अंग्रेजों को जहाज से नीचे फेक दिया और फिर वो जहाज इंग्लेंड जाने के बजाए सीधे पहुँच गया पॉर्चिकल और उन लोगों ने उस जहाज को रिश्वत के तोर पे दी दिया वहाँ की लोकल गवर्मेंट को और उसके बदले उन हिंदुस्तानियों को उपहार के तोर पर एक जमीन दी गई जिसका नाम था कैसेंडरा उनके दादा जी वहाँ पर आराम से जिंदगी गुजारने लगे जहाँ स्मार्ट फोन तो नहीं थे लेकिन जिंदगी स्मार्ट थी उन्होंने वहाँ बड़े पैमाने पर उत्पादन शुरू किया अपने सारे रिष्टेदारों को उन्होंने कैसेंडरा में बुला लिया और धीरे-धीरे वहाँ की आबादी भी बढ़ने लगी जहाँ पहले आबादी 752 वो बढ़कर अब 36,000 तक पहुँच गई थी और धीरे-धीरे वहाँ पर एक छोटा सा हिंदुस्तान बस गया और वो लोग बाचीत में पुरानी हिंदी भाषा का प्रयोग करते थे जैसे की breakfast को अलपहार, good afternoon को शुब मध्यवेला और good morning बन गया शुब दिन मैं यहाँ पर पिछले दो सालों से रह रहा हूँ लेकिन इनकी भाषा मेरे पल्ले तो बिलकुल नहीं पढ़ती फिर भी मैं इस भाषा को समझने की पूरी कोशिश करता हूँ अगर उनके दादा जी उस जहाज में नहीं होते तो फिर क्या होता जरा उल्दर दिखने में इंडियन लगरी नहीं हा सर मैंने इसे पहले कभी नहीं देखा और मैंने पहले कभी आपको किसी लड़की को देखते हुए नहीं देखा सर वन लार्ज प्लीज इन दिस प्लीज और नो टाप वाटर प्लीज गूजी ब्लूम इंडियन यह यह पर्फ्यूम मैंने बना है इस पर्फ्यूम से तुम्हारे बारे में बहुत कुछ पता चलता है तुम समझदार हो और क्रीटिव भी हो लेकिन तुम्हारे आसपास के लोग तुम्हारी काबलियत नहीं देख पाते हैं लेकिन वो क्या सोचते हैं तुम उसकी परवा नहीं करती तो हैं उनकी सला की ज़रूत नहीं करेक्ट बोल रहा हूँ हर से टेंडे मुझे यहां पर लेकर आते हैं और फिर मुझे यहां से बाहर निकाल देते हैं उन्हें क्या लगता है कि मैं पेवाकूफ हूँ इन्होंने मेरी सिंदगी नरक बना दी है वान सेकें वान सेकें वान सेकें वान जैन से सोने भी नहीं देते हैं हलो सर हलो किशोर किशोर यहां मैच शिरू होने माल है हेलमट चाहिए सर हाव सुट ओफ यू सर आपने फोन करके मुझे याद दिलाया मैं कल मैच की हाइलाट देख लूँगा गुड नाइट सर कॉन्टम चाहिए मेरी समझ में नहीं आरा कि मैं क्या कर रहा हूं क्या मैं उनका पीए हूं यह कुछ और हूं इस वक्त उनके पीट में पंच में नहीं मार सकता हूं इस वक्त उनके पंच में पंच में पंच में पंच में पंच में नहीं अरे हो गया आप तो जा सर आपका फोर प्ले हो गया हो तो पावर प्ले कर सकते हैं सब हेल रहा है यह क्या हो रहा है यह क्या हो रहा है नो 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 सर सर आप बिना हेलमेट के ही शुरू हो गया सर इसे यूस कीजिए वहना दुर घटना घट जाएगी मैम एक बिना रूसकती हैं आप टैम यह सर वह मैं रूसकती आप डैम इसके पास एक था अब डिस्टब मत करना इन्हे डिस्टब मत करना बोलते हुए शर्म भी नही आती अधी राख को तुम्हारे लिए परिशाई ओकी ओकी अ नो no no it was there so I really had a good time oh yeah मैं तुमसे पूछने वाली थी ये टाटू एक लड़की है जिससे मैं बहुत प्यार करता था प्यार वो तो मैंने बहुत इसी से किया है hot and emotional I like that you're the best I've ever had क्या हम दोबारा मिलेंगे मैं समझ गई शैद नहीं I think it's best this way ए किशोर एक कामकर उसे घर छोड़ दे बहुत देर हो चुकिया मैं जाऊं सर उसे छोड़ने के लिए हाँ जाना यार ठीक है दो दिन के बाद आऊंगा मेरे बॉस के हाथ के टैटू की एक कहानी है चोटी सी कहानी उनकी लाइफ के बिगेस टर्निंग पॉइंट का एक रीजन है उनका फर्स क्रश रोमा ने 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 पूमा शी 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 सुमा भैया मुझे तो ये बहुत अच्छी लग रही है येस तुम क्या करती हो भूमा भूमा नहीं सुमा चलो जो भी हो करती क्या हो तुम मेडिकल की पढ़ाई कर रही हूँ नीरो सर्जन बनना ही मेरा सपना है तुम एक सर्जन हो तो पर क्या तो मेरे भाई का खयाल नहीं रख पाओगी मैं मैं कुछ समझी नहीं तुम्हें खाना बनाना आता है क्या उमा तुम्हें कप्रे धोने दो आते हैं ना तुम्हें तुम्हें नहीं समा ना मुझे खाना बनाना आता है और ना ही कप्रे धोना और ना मैंने शादी के बारे में सोचा है मतलब तो क्या तुम हमारे सेम कर दो रही हो हाँ सुमा, सुमा, प्लीस बज जहो…入ntがउ हो… す Around सुमा, आठको मैं उहां आउपन हे पांट ही ऐसा नहीं है पोमा 夏 मैं प्लीस, सुमा दें ल्डा। सुमा, सुमा तुमने वहां कुछ क्यों ही कहा Beispiel है ? माई तरफ ता हरिक्यो तुम उनी इक की तरफ ते ऐसा करो उन्हीं के पास जाओ क्योंकि हमारे बीच सब खातम हो गया दुबारा में तुम्हारा चेहरा भी नहीं देखोंगी ऐसा मत करो सुमा सुमा तुम लोग इंसान हो या राक्षस वो इतनी अच्छी लड़की है और तुमने उसके साथ पैसा किया तु चुप हो जा जिस लड़की को खाना बनाना नहीं आता उसे शादी कौन करेगा तु चुप कर संगीता मुझे कोई कुक थोड़ी चाहिए मुझे तो बस मेरा जीवन साथी चाहिए तुमें क्या लगता है औरतें सिर्फ खाना बनाने और संवाई कर सकती है औरती औरती फिच्छमन था ही ना क्या अदमी मैं किसी को रख लूँगा पोफशगल में ये इतना आसान नहीं है ये और कोई काम सब्छाली नहीं रहता तो मैं खुद करूँगा, मैं खुद करना सीख लूँगा बहुत हुआप अब मैं यहाँ एक पल नहीं रुख़ूँगा मैं जाना यहां से भया श्वेता तुझे इन राक्षासों के साथ रहने के बिल्कुल जरूरत नहीं है मैं हूँ ना तु मेरे साथ आजा एई खाना तो खाले तो खा तो ये है मेरे बॉस की फैमिली ये है स्वर्णा दा बैट कॉप ये हर चीजों में टांग अड़ाती है ये है संगीता डगट कॉप प्यार के मामले में बिल्कुल मूफट लेकिन ये दोनों ही जालिम है और ये है श्वेता मेरे बॉस की राडली बॉस के दादा जी की फोटो के बगल में एक फ्रेम है जो बॉस के पापा का है सदाशिव जी वो तब चल बसे जब मेरे बॉस बारा साल के थे और तब से मेरे बॉस के माँ पापा हेड अफ दा फैमिली सिर्फ एक है उनकी माँ ये थोड़ी सी एमोशनल हो जाती है कभी बैट कॉप बन जाती है और कभी गुड कॉप बन जाती है उस दिन मेरे बॉस बहुत ज़्यादा दुखी थे वो कहीं बाहर भी नहीं गए क्योंकि उस दिन काफी बारिश हो रही थी डिप्रेशन में बॉस देवदास बन गए और कॉलेज के केमेस्ट्री लैब में वो कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं और उस दिन बॉस ने अपने ग्रेट टैलेंट को पहचाना और वो पॉफ्यूम बनाने लगे सुमा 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 पुद्रा और ये हैं मेरे बॉस का नेक्स टर्निंग पॉइंट हाँ, रुकिये, रुकिये, मैं आपके लिए लेंगवेज को बदल देता हूँ हलो साइम, तुम मुझे जानते हो मेरा नाम है इसाबेला मैं शृती की बेस्ट फ्रेंड हूँ उसने मुझे बता है कि तुम बहुत अच्छे आदमी हो मुझे लगता है कि हमें कॉफी पीने चलना चाहिए तुम्हारा क्या ख्याल है? तो चलो समझ गया है ना? ज्यादा मत सोचिए इनका नाम सैम है, सैम और उस रात मेरे बॉस को ये समझ में आ गया कि ये प्यार व्यार सब बकवास होता है और प्यार की चक्कर में नहीं पढ़ना चाहिए उस दिन के बाद से मेरे बॉस की हर रात रंगीन होने लगी कि अपाद बहुताराहिं रभुश। इला तर्द इस प्रुश। वाव शेम रुश। ये बहुताव वाव शे गुश्व वेली वोता हुष्ञ कि लीजित में भाइपें he is not fat अवजित में हाँ कम अ वर्ष हम जीजित को चेंग नवग थाँ इस्कुसमें इनोसा इंट बुल इंग अपन्पा इंट । अबके अपने दूटानी इंट पूर राइश इंट इंट अँड रिए are you leaving or you want me to help you please take your seat please take your seat hey tell me when the order is ready okay those guys are talking about you come on you can do it go go talk to her what are you thinking you're beautiful you are a very handsome boy what are you doing man give her more come on more more yeah i'm telling you okay hey did you look at him look at him look at him hey we've got her bro did you see that she's his his understood yeah go find someone else for yourself life is with damn cards y'all know it's a pale swords sometimes not who you are go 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 talk to her come on go talk to her hey beautiful uh should we go for a coffee what do you say just shut your mouth and get lost you don't like coffee tell me just buzz off okay oh okay okay no problem such a dangerous babe i love you more give me more dr. ऌह ने क्या कहा मा कुछच नया नहीं वहीं blood pressure ज्यादा है शुगपक ग कंट्रोल करना हो और क्या आप कभी साफ साफ नहीं बताती हैं इह डॉक्टर मुच दवाई दिना बंद कप करेंग Ö जबकि मैं जानती हूँ, मैं जल्दी ही मरने वाली हूँ मा मैंने जिन्दगी में बहुत कुछ देखा अब और ज्यादा नहीं देखना चाहती आप उसके बारे में इतना क्यूं सोचती है वो नालायक है उसे नहीं पता जिन्दगी में चीजों को कैसे संजो कर रखा जाता है मैं जानती हूँ, उसे मेरी बिल्कुल भी गद्र नहीं है आप देख लिजी कमा, एक दिन जरूर होगी इसी बात का दुडर है कहीं उसके जानने से पहले मुझे कुछ हो गया और मैं तब उसके लिए बहुत मुश्किल होगी मा, जिस दिन उसे इतना प्यार करने वाली मिल जाएगी जितना मैं उसे करती हूँ मैं चेहन से मर पाऊँगी मुझे उससे बात करनी होगी जल्दी ही करनी होगी किशोर, सरा जल्दी आ, नहीं तो देर हो जाएगी आ रहा हूँ सर जल्दी करना यार, लेड हो रहा है मा, हर संड़े हम लौकी क्यों खाते हैं मेरा मतलब हम कुछ नया बना सकते हैं मैं बना दूँगा करी, आलू का भरता मैं शादी से पहले इंडिया में खाना बनाया करता था मा ऐसी बात नहीं है, सदाशिवराव को लौकी बहुत पसंद थी इसलिए हर संड़े को खाने में मैं लौकी बनाया करती हूँ यह परमपरा है पर अब तो वो यहां है यह नहीं न क्या मतलब? जब तक सदाशिवराव वास्तों में नहीं मजाते यह परमपरा इसी तरह चलती रहेगी तुम क्या जराइने वहां रख दोगे? धन्यवाँ क्या तुमने लौकी बना ली? यह वास्ता में मरना क्या होता है? हाई मामा, मानी मामा यह बेबी ही, चलो अंदर जाओ हलो मैम मैम सरी आपके लिए आईस्क्रिम लाए थे क्यों रहे? तो इस भुकड को हर संड़ यहां क्यों लेकर आता है? क्या तुझे नहीं पता? यह फैमिली लंच ले? हाँ मैं मैं भी सर से यही कह रहाता सॉरी मैं चलता हूँ किशा रुक, किशा और यही रहेगा और सुन ले मैं इसको हर संड़ लाँगा कोई प्रॉब्लम है? तेरा पाती भी तुझे रहता है क्या मतब? तुम दोनों उसे क्या समझते हो? यह बिल्कुल नहीं है यह तेरे साथ, तेरे घर पर ही रहता है और तुम दोनों के बिच में चल क्या रहा है तुझे ही क्या लगता है तुझे ही क्या लगता है इस क्या बोलो है, बौस सही बात बोलो ना Actually, मैं बात बोलू Based on circumstances pointing to the relationship between the two of us You are drawing towards a conclusion where honestly there is no reality But please believe me, madam When I say the relationship between the two of us is purely professional The emotional links to each other is friendly in nature in fact brotherly It might be just rumours in others mind but it creates problem for my parents who is looking for a match for me on Indian matrimonial sites so when I say I beg you, I mean from my heart please ma'am, I beg you, please ma'am our English isn't so good, I didn't come to school bloody psychopath family Kishore, what are you thinking? nothing sir Saul, what do you want? what is your problem? I'm giving you this okay, you said Saul, they've never told me they've never told me no, I don't want you sir Sakeet, give me a salad go, go Mujhe kuch baat karni hai tussse Dekho aeke maa hoonne ke naate mene kuch farz hai johu mujhe puri karne hai aur beeta hoonne ke naate tumhara yye farz hai kya tum mene ri baat mahnou tum kab tuk eise akkel e rahna chaaate ho bita tumhe ane wale diil hoon mein jaldi hiy shadhi karni hogi आपको शादी करनी होगी सर इस उम्र में मुर्जाय पौदे को पानी देना बिकार है सर कोई फाइदा नहीं आप शादी के लिए दबाव नहीं डाल सकती मा बलकि किसी री माबाप को दबाव नहीं डालना चाहिए आपने मुझसे कभी पूछा कि बेटा तुझे मैं जन दू या नहीं दू मुझे बड़ा करना ही एक माँ होने के नाते आपका फर्स्त अब आपको कुछ करने की जुरूद नहीं है अरे जब से पैदा हुए तब से स्कूल, कॉलेज, शादी, नौकरी और बच्चे उसके बाद हमारे बच्चों कभी यही होगा स्कूल, कॉलेज, शादी, नौकरी और बच्चे ये सर, ये ऐसा ही चलता रहेगा इसलिए मैं शादी नहीं करना चाहता और नहीं कभी करूँगा मेरी जिन्दगी अब मेरी जिम्मेदारी है खुद की जिन्दगी क्या संभालेगा बाल तक तो नहीं बना पता और तुझे याद है, तु ये कहकर गया था कि तो किसी भी तर है, अपना खयार खुद ही रखना सीख लेगा और तुझे हमारी जरुरत नहीं है, लेकिन क्या हुआ तेरी जिगे साफ सफाई करने के लिए हमें हफते में तीन बार वहाँ जाना पड़ता था और तुझे तो वाशिंग मशीन तक चलानी नहीं आती है जब से तु पैदा हुआ है ना, तेरी सारी जिम्मेदारी हम लोगों के उपर ही तो है काफी उम्र हो गई है, तेरी शादी अब तक नहीं हुई कोई बात नी बहन, आप से अपने काम मैं खुद करूँगा लेकिन इसके लिए मैं शादी नहीं करूँगा ये तो तु पिछले 20 सालों से कह रहा है, तुझे हमारी मदद भी नहीं चाहिए इसलिए ये सब जहल रहा है, और हमने हार मान ली, क्योंकि तुझे इस तरह परिशान नहीं देख सकते हमें लगता है कि हमारा भाई इतनी सारी परिशानी आखर जहलेगा कैसे इसलिए कहते हैं शादी कर ले हमें वोटिंग होगी अब यहीं बागी रहा था पॉर्टगीज है क्या हिंदी है कौन सी जखे अब सैम की तीन महीने के अंदर शादी होकर ही रहेगी जो नहीं चाहता हाथ उपर करें जो चाहता है शादी हो वो हाथ उपर करें हो गया फैसला अब अगले तीन महीने में सैम की शादी हो जाने चाहिए चाहे कुछ भी कर लो लेकिन मैं शादी नहीं कर हुआ अब यह तो हिंदी था नहीं तो क्या पोचुगीज जीजस खाना नहीं छोड़ना चाहिए सर मा अगो तो चला गया आप क्या करेंगे उसनित बात भी नहीं सुरी नहीं चिंता मत करो मैं जानती ही उसे कैसे समझाना है मैं सब कर लोंगे हाई, excuse me, I am here to see my nephew Siddharth he's in there okay, thank you so much सिप्दू तो ठीको मुझे अपने साथ कब ले कर जाओगे जल्दी ले जाओँगे hello janani hey avantika are you busy? no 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 no, come in, come in क्या ये तुम हूँ? हाई, it's me, Latika कल रात हमने फेस्बुक पर चाटिंग की थी मेरा फेस्बुक पर अकाउंट नहीं है ये चैट करने वाला मैं नहीं हूँ ये कोई और होगा मेरी फैमिली से no no, वो आप ही थे आपने कहा था कि तीन महीने में आपकी शादी होने वाली है पिर मैंने आपको बलाशिंग वाला एमोजी रहे जा था आपको यान नहीं? ओ-ओ-ओ, लादिखा, लादिखा मुझे शादी नहीं करनी लेकिन मैं हानी मून पर जा सकता हूँ तुम चाहो तो ये क्या कह रहा हो? जो तुमने सुना? Guru hell कोई बात नहीं, बाई दिखो इसको, बच तमिस इतनी अच्छी लड़की थी और इसने ऐसा किया मेरी बॉस की बहने ऐसे मानने वाली नहीं थी कसंडरा की सारी इंडियन लड़किया उन्होंने बॉस के पास भेज दी सारी लड़किया बेजी थी इसके पास, सारी लड़कियों को रिजेक्ट कर दिया है इसने, हम तुस्से तांगा चुके हैं पता नहीं तो कम आरेगा पॉल से टाइप की लड़की चाहिए तुझे, मैं तुस्री बाद कर ले, सुनता है कि नहीं, मैं तुस से क्या रही हूँ अब पैंसी क्यों मारना, अब आप ही बात करो इससे, पैंट पर जाएगा ऐसा क्यों कर रहा है, अब मैंने क्या किया सर, चिंदा मत कर, चिंदा मत कर, ओके सर, मा जी भी गई, उन्होंने गलत किना, हाँ सर, 24 लड़किया और एक और थी, 25 लड़किया, लगता है मेरा स्वेंबर करवा रहे हैं, बिलकुल सर, आप इतने हैंसम दिखते हो, लड़किय आप पर मरती ही है, मतलब कि उनका परस्पेक्टिव है, और आपके परस्पेक्टिव से तो इर्रिस्पेक्टिव हो जाएगा न, इसलिए परस्पेक्टिव तो, सर, मा जी आ रही है, मा, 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 ये क्या कर रही हूँ, मा, मा छोड़ो इसे, लाओ मुझे तो, आ बढ़ो, तो मैं और क्या कर सकती हूँ, आप पहले बैठा, तू भी बैठ, आप बैठ जा, बैठ ना, हाँ लो बैठ गया, तू भी बैठ, तुने कहा था कि तुझे बड़ा करना मेरा फर्स था, लेकिन तु मेरा बेटा है, मुझे हर वक्त तेरी चिंता लगी रहती है, तेरी बेहने क अब तक रहेंगी, मा मेरा यकीन करो, मैं अपना ख्याल रख लूँगा, तेरे बसका बिलकुल भी नहीं है, मुझे पता है, क्योंकि मैं तेरी मा हूँ, देख, हर चीज उम्र के रहते हो जानी चाहिए, यहां तक कि वो क्या कहते हैं, आज कल तुम्हारी वर्ज है, तू अ मा, जीवन में मन की शान्ती ही सबसे बढ़का है, और तन की शांती का क्या, बिना हैसीटेशन के अपनी खुद की मा से इतनी कॉन जुट कैसे बोल ले देओ, बौस It takes guts, boss क्या आपने मेरे निखा ए किशोर क्या हुआ क्या हुआ कुछ नहीं माजी वो क्या है कि चीटी ने काट लिया बहुत जोर से कहां प्लेस इस नॉट इंपॉर्टंट पेर इस इंपॉर्टंट तु देखना जरा दे किशोर देखा ना नहीं नहीं रहने दो नहीं ठीक हूँ भीगवान बहुत बुरा हुआ बेचारा अब क्या करेगा ये देख सैम ये बस शादी ही नहीं जिंदगी में इसके बहुत माइने है तुम लोगों के साथ में बहुत खुश रहती हूँ लेकिन जब अकेले में जाती हूँ तो मेरी मेरी आखों से आसू बहने लगते हैं तेरे पापा को याद करके सैम अकेला पन क्या होता है ये तुझे नहीं पता अकेले रहना भले तुझे अच्छा लगता हो लेकिन दीरे दीरे ये अकेले पन में बदल जाता है समझने के कोशिश कर तो क्या करेगा जब मैं मैं चली जाओंगी क्या ये सहपाएगा अगर तुमेरे मरने से पहले शादी नहीं करेगा तो मैं इसी बात के साथ मरूंगी कि तुँ अकेला है मा, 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 ऐसा मत बोलो मा, मा, क्या हुआ पोस? मेरी मा को, मेरी बहुत चिंता है, उसे डर है कि कहीं मैं अखेला ना रह जाओ, और इसलिए वो मेरी शादी करना चाहती है, जबकि मैं नहीं करना चाहता है, करेक्ट बोस, हर आदमी जो डॉक्टर बनना चाहता है, जरूरी नहीं कि वो पढ़ाई करे, मैं मा को खुश देखना चाहता हूँ, लेकिन शादी नहीं करना चाहता, उन्हें भी समझना चाहिए और जिद नहीं करने चाहिए कुछ करना पड़ेगा कुछ लोग हमारी जिन्दगी में अचानक से आ जाते हैं और जब उनके आने का एहसास होता है तो जिन्दगी बदल जाती है नहीं, नहीं, प्लीज मद आना परना मैं घूच आउंगी प्लीज नहीं प्लीज डोंट लास्ट टाइम आपको देखना चाहती थी मैं इसलिए आपको यहां बुलाया अब मेरे पास असके अलावा कोई चारा नहीं I'm sorry प्लीज मेरे बाच अइसा बढ़ा प्लीज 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 मेरे पास सब कोई चारा नहीं है I'm sorry I'm sorry I'm sorry I'm sorry इसलिए मुझे वो खोर्स जोइन करवाया लेकिन पहले सेमस्टर में ही मुझे पता चल गया कि मुझे इसमें कोई इंट्रेस्ट नहीं है मैं पास नहीं हो सगी बापा I'm sorry बापा मैंने सुचा आपको डिसे पॉंट केने से जाए कि मैं मर जाओ एक हार्किटक से बढ़कर मेरे लिए तुम हो तुम मरने जा रही थी तुम मेरी जान हो I'm sorry बापा बेखो तुम्हारी मा का फोन है सुरो यह क्या कर रही थी तुम इतनी जल्दी हार मान गई क्या है रे कौन है बेतू मैं यह सब ड्रामा इसके कर रही थी कि आके जे कॉले छोड़कर ड्रामा कॉलेज जॉइन कर सको और तुम्हार बजा दी चल्थ रोके रोके अच्छड़ थेंक्यू एक्टिंग इसको एक्टिंग कोर्स की जरूरत नहीं है बॉस अच्छी एक्टर मनेगी पहरे से ही एक्टरस है हलो सर इसका ध्यान रटना कहीं फिर से लग कुछा है चलो चलते हैं सर पिशोर हाँ बस उस लड़की से एक मस्त आइडिया मिल गया क्या बस अब कहीं बैट कर कॉफी पीते हैं चल चलते हैं फिकल्रों मैं यहाकी लड़की से नहीं मिलना चाहता कहीं दूर ले चल जई कहीं दूर बस मुझिक जगह पता है वहाँ लेकर चलता हूं लेकिन आपको मेरी मदद करनी होगी जोनкий यॉज करनी पड़ेगी वो मेरी girlfriend बनने का नाटक करेगी और मेरी family को impress करेगी मैं वहाँ के एक waitress को जानता हूँ सर बहुत सुन्दर है वो फिर तो मेरी family शादी का मुरत fix करके ही मानेगी मैं वहाँ महिने में तीन बार जाता हूँ सिर्फ उसे जी भग के निहारने के लिए सर मुझे पुरा confidence है आप उसे पटा ही लोगे शादी के कुछ दिनों पहले ने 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 शादी के ही दिन अपना plan पहले से set होगा वो लड़की एक letter लिखेगी कि मुझे ही शादी नहीं करनी और फिर वो खाया हो जाएगी हाँ बिल्कुल सर अब मेरी उसे शादी करवा दो और उसके गाया बोले के बाद मैं सबके सामने देवदास बनने का ऐसा नाटक करूँगा कि मेरी फैमली दुबारा शादी करने के लिए नहीं करूए मुझे आपका style पसंद आया मैं भी अप सिंगम बनना चाहता हूं सर ध्यांदे ध्यांदे Yes Sir Oh My God Sir पहले ही काम पर लग गए वान ऐस्प्रेसो, डिस्पोजबर किलास में नो कॉफे, शुद आ गेट यू सम्थिंग एल्स ए किशोर, बॉस, ए किशोर, मुझे यहां क्यो ला है, मुझे कॉफी चाहिए थी यू ओना सिट, नो, आपके फ्रेंड तो यहां पर अकसर आते आपको तो पता है न, यहां काफी नहीं मिelती तुम इंडियान हो क्या? एक इचोर तुम इंडियान हो? तो प्राब्लम क्या है? इंडियान लडाकी फरस्ट टाइम देखी है क्या? तुमारा नाम क्या है? Аवंतिका अवंतिका, बहुत ही प्यारा नाम है अगर तुम बुरा ना मानो तो क्या मैं एक प्रस्ताव रख सकता हूं? प्रस्ताव? प्रपोसर? रखो रखो सर, रखो, रखो सर, रखो, रखो सर जो मांगोगी वो मिलेगा, सिर्फ दौ अफते के लिए मेरी प्रेमिका बनना हो एक्स्क्यूस मी? आ, मुझे घलत मत समझो, मैं उस तरह का नहीं हूं, बदाना किशोर येस मैं, हीस अ परफेक्ट जेंटलमैन, इन फेक्ट, हीस अ कोल्ड बलड़ड वर्जिन हम कहीं और चलें, खुलकर बात करते हैं बॉस दो हफतों के लिए आपकी गुल्फरिंड की आटिंग करने पड़ेगी आपकी फैमिली को इंप्रेस करना होगा, और शादी के दिन ही भाग जाना होगा ये गलत नहीं है? गलत नहीं है, सही है, मैं घर में भी किसी बाहर वाले को नहीं आने देता है तो फिर अपनी लाइफ में किसी और को कैसे आने दे सकता हूँ इंपॉसिबल नेवर फॉलन इन लव अगर किसी को भूक लगे, तो जरूरी नहीं कि वो खाना बना है पर इससे तुम्हें क्या मतलब, तुम अपने काम की बात करो, तुम बता तुम्हें क्या चाहिए बाइदे वेए, वाट यू थिंक आया है, अहुक का? अगर हुकर चाहिए होती तो तुम्हारे पास नहीं आता ओके अगर मैं हाँ काहूं तो मुझे क्या मिलेगा? तुम्हें बोल दो दो हाफते, मतलब 14 दिन और रोज के 2 घंटे 128 इंटो 5000 यूरोस पर आवर 140,000 यूरोस क्या कहा? एक करण 25 लाख रुपए? सर इतने पैसे मुझे दे दो ऑपरशन करवा के मैं लड़की बन जाऊंगा आइल पूट सम रड़ है और सो फो यू पूरे 15,000 यूरोस दूँगा अगर ठीक लगे तो बता देना नहीं तो किशोर तुम्हें घर चोड़ देगा 30,000 यूरोस मन्जूर नहीं तो मैं खुद चली जाऊंगी किशोर की जरूरत नहीं है मुझे 20,000 25,000 फाइनल ड्रॉप कर दूँ मैं मैं यह कर देती हो लाओ पता नहीं ली कहा रखी है एक अच्छी ख़बर सुनानी है दो साल से मैं एक लड़की को प्यार करता हूँ तुने अब तक यह बताया क्यों नहीं अब जरूर इससे बताया होगा तुने की नहीं बताया है क्या भाईया आपने मुझे भी नहीं बताया ना मैं तुझे क्यों बताता तू भी तो मेरे खिलाफ थी मैंने इसलिए आज तक नहीं बताया क्योंकि तुम शादी के लिए जित करते हैं और हम दोनों को थोड़ा वक्त चाहिए थे लेकिन अब बता रहा हूं इसका मतलब ए दो साल तक बताया क्यों नहीं लड़की है या फिर वो किशोरी है चुप करना स्वरना वो कैसे दिखती है बाई वो इंजियन तो है ना बताओ ना पताओ ना पता था बाई तर्वी दिया फिरियन उत जासा या या फ्रे आफ वाउ ओट्ड़का आवटिका क्यों आना वाउ ओओ अवंदिका हा मध्दिका याना या आओ प्षूण प्षूण है। हुए। इढ देखाओ जल्दी आओ प्षूण थूण क्योट क्योट एक प्रपोसल आब एक भाद हैं और इसके लीए सच्छ में कॉंटरैक्स कर रहे हैं यह रहीए वार्या है यह रही विर्याओ यह लुग दाथ इस इस तो यह बाइ प्रेकोर्ड एट आइ Samba Shiva Rao wait a minute Sam कहा था था ना आपका नम Sam नही Samba Shiva Rao है जब मैं पैदा हुआ तब Samba Shiva नाम बहुत चलन में था अब इसे पड़ो और साइन करो sorry okay Samba Shiva Rao ji okay एक मिनट first meeting में family ने reject कर दिया तो पैसे नहीं देंगे what nonsense एहसान मानो के मैं उनसे मिल रही हूँ plan आपका है आपने मुझे select किया है अगर यह plan fail वो तो मिरी जमेदारी नहीं है आपकी family से मिलने से पहले मुझे 40% non refundable advance चाहिए दो हफतों में plan काम करे या ना करे मुझे बाकी के पैसे दे देना ओके ठीक मैं पहले advance दूँगा अगर तुम reject होगी तो बचावा 60% मैं नहीं दूँगा अगर यह शर्ट मनजूर है तो बोलो नहीं तो हमारे यह सौदा cancel Cancel? Bargaining discussion नहीं हो पाएगी क्या कि यह थोड़े से old Indian man है 1928 batch के हो? हाँ यह 1928 batch वालों की Hindi तो बहुत प्यारी होती है न? खाक प्यारी होती है? मुझे तिन लोगों की Hindi डरावनी लगती है तो मैं traditional कपड़े पहनने होंगे मेरी फैमिली थोड़ी क्या बोलते है वो? Conservative type क्यूं? आप खाना खाने के लिए धोती पहनते हो अगर मैं आपके बताए कपड़े पहनने लगी तो सबको लगेगा कि मैं ड्रामा कर रही हूं आपकी फैमिली को कैसे इंप्रेस करना है मुझ पर छोड़ दो मैं देख्योंगे ठीक है तुमारी मर्जी एक मिनट शीज कालिंगी वाई सांबू है इस्क्यूज मी आप अंदर नहीं सकती आपको बहार वेट करना पड़ेगा क्या देख्योंगे क्या देख्योंगे अए वेरी मुच अहा वेरी मुच आफ अगर ये डील सेट नहीं होगी, तो मैं इस बार में दरूँ सोचुने, हुम सोचेंगी, सोचना, सचना, सचना, सोचना अच्छी लग रही है, यो, हमेशा अच्छी लगती हूँ मैं, इस इस जस मी मेकिंग शॉर, यो फैमली लाइक सी, बालों को कलर करके सही किया है, अच्छा है, अच्छा है, इसका बिल में तुम्हें भीज तूँगे, मैं क्यों बरूँगा, फिर से लाल करवालू, ठीक है, बढ़ दूँगा, ड्रेस कैसी है, क्या बोलते हो, क्लासी, ग्रेट, इसके भी पैसे आपको देने है, ओके, सर, डील कैंसिल हो गई न, लेकर क्यों, डील हो क्या है क्या, हाँ, तुम्हें मेरे बारे में कुछ चीज़न जाननी होगी, नहीं तो काम बिगड़ जाएगा, मुझे रफी साहब के गाने पसंद है, क्रिकिट में सच्चिन से जादा मुझे द्रवेड पसंद है, तुमसे तुम्हें कभी शादी ना करो, मुझे बीटल्स भी पसंद है, बीटल्स, अफकोस, आपके जमाने का फेमस बैंड है, अच्छा, आप पर्फ्यूम बनाते हैं न, फेवरिट फ्रेग्रिंस कौन सी है, अगर साच कहूं तो चंदन की, और एमेजॉन में मिलने वाला वो एक, अगर आपसे कोई यह सवाल करें, तो बहुत रुमैंटिकली बोलना, मेरी फ्रेग्रिंस आपको पसंद है, समझें, इंचलेजंच हो, वो तो मैं हूँ, अब आप मेरे बारे में जान लीजे, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, क्यों, मेरी फैमिली तुम्हारे बारे में हम उसे सारे मसाले पता होनी चाहीए, बस मा बाकी दहीं दूद सहम आओ बिठा, आओ, आओ न अब अब ждphoda ये मेरी... एक मिनिट... मैं बताती हुँ.. अ.. आप संकीता जी हैं... आप फैमली बिस्नीस का... फाइन बढ़ूनेंशल देख तिये... आप है संकीता जी के हस्बेंड और आप है स्वेेता जी मी, आप है स्वर्ना और आप है स्वर्णा जी के हस्बेंट and you must be Sam's darling sister Shweta और आप है Shweta के हस्बेंट इंट्रोडक्शन तो अच्छा था पर यह सब कैसे जानती हो तुम सामभ शिवराओ जी आज की जनरेशन के पास Facebook नाम की चीज है जिसमें लोगों के बारे में हम सर्च कर सकते हैं अवंतिका यहाओ आओ अवंतिका मामा क्या इस यो मदर आयू किदिंग मी आप इतनी यंग लग रही हो मुझे लगा आप फैमली फ्रेंड हैं कोई बात नहीं बिटा कभी कभी लोगों को लगता है कि मैं इसकी बड़ी बहन हूँ आँटी ऐसा नहीं है बल्कि साम आपका बड़ा भाई लगता है यह पहली बार गहर आई है यह साधीत देनी ही पड़ेगी है ना यह मुझे ऐसे भी अच्छी लगी तो फिर फादू ड्रामा करने की क्या ज़रत बस भाई से शादी कर ले और कुछ नहीं अच्छा है मैंनी ट्रणिशनल कपड़े नहीं पहने तुम क्या करती हो बिटी आउंटी मैं वैसे तो वेटरिस का काम करती हूं बाट आइम पोएट अपनी फर्स्ट बुक पब्लिश करवाने की कोशिश कर रहे हूं कवीता लिखती है ना इतनी इस डिफरेंस के बाद भी दोनों की जोड़ी किटी अठी लग रही है चलो भाई की पसंत जबर गई तुमारे घरवालों को तो पता है ना तुम दोनों के बारे में मैं इसलिए पूछ रही हूं क्योंकि तुम दोनों की बीच उम्र का काफी गैप है मेरे ममी पापा इंडिया में रहते हैं मैंने लगबग आट नाव सालों से उनसे बात नहीं की तो उन्हें कोई परिशानी तो नहीं होगी ऐसा नहीं है उनके लिए तुम्हें परिशानी हूं इसलिए जब मैं आपकी फैमली को देखती हूं तो आप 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 पहले मुझे एक कंफ्यूशन था सांग को लेकर लेकिन ऐसा खाना खाकर लग रहा है कि अब तो मैं इसी से शादी करूंगी तुम यहां कभी भी आ सकती हो बेटा जब भी तुम्हारा दिल करे मुझे शक है क्या यह तुम्हारे लिए सही होगा या नहीं मुझे लगता है इस बारे में इसे बात कनी चाहिए थांक यू आंटी मुझे यहां आकर बहुत अच्छा लगा आप सब लोग बहुत स्वीट हो आप सच अ लवली टाइम शादी का मोरत निकलवाने की सोच रहे हूंगा गुड बाइदवए टू आवर टेन मिनिट्स हो गय है तो थर्ड आवर का चार्ज लगेगा क्यों कैसी लगी सबको बहुत अच्छी दो हफ्तों में वो इंडिया जाने वाली है छे मेने तक वापस निया आएगी तो इसका मतलब समझे तो आप दो हफ्त जानी करने वाले हो सामू अरे तुमने आईसे कपड़े को पैने क्या हुआ क्या हुआ क्या प्राब्लम है तुम्हारी चेसबोट वाली शट ठीक है मुझे कोई दिक्कत नहीं है तुम अच्छी लग रही हो लेकिन मा तुमसे मिलना चाहती है पता नहीं क्यों क्रिट कार्ड दो मां क्या बात है आओ तुमना है हाई भाईया हाई हाई आंटी अजी नमस्कार यह क्यों तुम्हें शादी में कुछ पारंपरिक पहनना होगा ना इससे लिए शादी के लिए ट्रडिशनल कपड़े कर राउलना है तो तू क्या सूट पहनने वाला है हाँ आये श्लीव कितनी रख़ू मैं यहां थक हम ने ने थोड़ी से लंबी रखें सुगरा वोने कुछ ने कुछ नहीं किया घर में है क्या नहीं नहीं कहीं और से आ रहे हैं किशोर तुम ही हो ना हाँ सर बॉस के मामा बड़े अजीब दिखाई दे रहे हैं I am किशोर मैं सैम सर का पीए हूँ पीए हो या सीए हो मुझे क्या फर्क पड़ता है ये समान कुन उठाएगा सर क्या पता सर आपका ही तावाज जाएगा मुझे उठाना पड़ेगा ये स्मेल कैसी है मस्त है ना गुलाब की सुगंद है काफी तेज है लोग दूर से ही पहचान जाते हैं इसे मत लगाओ मेरे बॉस की नाख कुत्ते से भी तेज है सुनके देखो न अच्छी ये बद्बू उससे बदाशती होते हैं ये क्या है कार फ्रेशनर है इसकी बहुत जरूरत है भी कितनी गंदी बद्बू है छे छे घर के बने इत्र का कोई जवाब नहीं हम वैसे सैम का धंदा कैसा चल रहा है यहां पर मख्यां तो नहीं मार रहा है हम आप सैम की धंदे में क्यों घुस रहे हो सर् क्या खा सैम ने तुझे बताए नहीं नहीं इत्र बनाने में मैं अपने गाओं में वर्ड फेमस हूँ उसके सूंगने की ताकत उसे अपनी मां से मिली है पर्फ्यूम बनाने में मेरे बॉस का जवाब नहीं है मेरे सामने तेरा बॉस चीनी कमचाय है पता है तेरे आज के इन बेहूदा पर्फ्यूम की वज़े सही हमारा धंदा एकदम ठपड चुका है ऐसी क्या खास बात है इनमें एक घंटे भी ये माल नहीं ठिकता और डिंगें बहुत बड़ी-बड़ी हांकते हैं ये रहा असली परफ्यूम थोड़ा सा लगाओ किलोमीटर तक महकते रहो तुम्हारे बॉस को तो अब इस सुम्र में रिटायर्मेंट ले लेनी चाहिए अब शादी करने से कोई फायदा नहीं अब तेरी उम्र मैदान में खेलने की नहीं बल्कि दर्शक बनकर देखने की है यह लड़की कौन है इसका नाम अवंतिका है यह सैम की मंगेतर है तुम तो बहुत खूब सूरत हो शादी करने के लिए यही मिला था तुम्हारी कास्ट ब्रॉडकास्ट बाबा अलम के जमाने के आदमी आज भी कास्ट मटके हुए हो तुमने तो अभी जमानी में कदम रखा है यह बताओ क्या सच में तुम्हें इससे पर आ रहा है सर सर आप जो कहना चाहते हैं मुझे बताईए बोलिए सर आई विल ट्रांसलेट आपको इनका एच चाहिए समझ गया समझ गया मुझे फाकर है तुम अभी जमीन से जुड़े हो अच्छा इनके इंढ़े पर आपका दिला गया है तुम मेरे सच में तुम कहां लेकर जारी हो आप आखिर वो शादी के लिए मान गया है बहुत अच्छे बात अब थंड़क हुई है किशोर बॉस हमारे प्लाइन के अनुसारी सब कुछ हो रहा है ना सब वैसा ही हो रहा है बॉस आसमन थोड़ा ज्यादा ही नीला लग रहा है उस डिलिवरी वाले का क्या हुआ ओन टाइम है कोई रुकावट तो नहीं नहीं कोई रुकावट नहीं बॉस इस लुक में आप आज बहुत अच्छे लग रहे हैं बॉस यह तू रख मुझे ने चाहिए बेटा यह चश्मा उदार दो यह हमारी प्रथामे नहीं है बेटा ओम भूर भूस्वा मेरे साथ मंत्र दोहरा मंत्र ठीक है आप जालो रखिए मुझा केव को हाँ ठेक कहा हो तो अब तक पहुंचे क्यों नहीं अरे क्या हुआ यहां मैं रखती हूँ बाद में फोन करती हूँ क्या हुआ क्या बात है संगीदा दिदी यहां बोलो तो भाया को देखो यकीन नहीं हो रहा ना कि भाया की शादी हो रही है आज कितने अच्छे लग रहे हैं ना सही कहा तुम ने कहें मेरी नज़र लग चाह अच्छा लग रहा है यह हमने इसकी फेस्बूक पे प्रोफाइल बनाएंगी ना उस पर कि यह वाला फोटो डाव दिख्या भाई अच्छे लगई यहां अच्छी फोटो आई यहां अच्छी लगई यहां अच्छी फोटो आई यहां पाइनली गेटिंग मेरी टोड़े but I would have married you we had such a great night remember तु मेरी साथ ऐसा कैसी कर सकते रपने तुम से हैशादी के रफेसजू कर हूँ स दो हां पर मेरी मम you were such a wild 새 do you know I love you? you said you were never married इतनी टेर्ग्यू करती आने में कब से तुम्हारा इंतिजार कर रहे हैं यहां पर सारी सर लूज मोशन्स सब कुछ याद है ना बिल्कुल सर बोलो सरा साम शिव राव के लिए लेटर आया है एमर्जनसी है अब होगा एक्शन चिला चिला जोर से चिला साम शिव राव के लिए लेटर आया है एमर्जनसी है अरे भाई कौन हो तुम कौन हो बोल बोल फिर से बोल Sam Shiv Rao के लिए letter आया, emergency है Sam Shiv Rao के लिए मैं हूँ, Sam Shiv Rao अरे ये तो मेरे boss है, आज उरी की शादी है Sir, आप के लिए courier आया है, sir देखिये sir, चल तो निकल ले हैं से Boss, इस वक्त आया मतलब कुछ अर्जेंट ही होगा मुझे तो जल्दी पता नहीं किसने भेजा है boss चलिए ज़रा खोल कर देखते हैं Boss, किसका है boss अवन्तिका अवन्तिका, शादी से पहले love letter What a romantic thought, sir Boss, मैं बहुत excited हो रहा हूँ, sir अगर love letter है तो सबको सुनाईए ना पढ़कर सबको सुनाईए boss मेरे प्रियता मैं तुमसे, मैं तुमसे आगे मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती शादी नहीं कर सकर मेरा उपनेश्य Tumhare परिवार के सामने तुम्हारे इंसेंट करना था यिदी लिखाए उसेढ़ वो मेरे किसमत पर आजर्या आज़ा जटका है इसेढ़ डिप्रेशेन ने आकर तुम मर जाओ यही आशा करती हूँ भगुवान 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 ग्या लिगा इसने अवंतिका अवंतिका मैंडम दो हमाइब इसना रोए है और जोड़ सो रोई है भगुवान अावर्टिका, तुम्हें यह क्या कर दिया, og आउस नशानी कौट करेगा, बहुत समझ के हैं, तुम्हें कहें, भूआधीका, तुम्हे लेकर देती है, अवार्टिका, मैंने तुमसे प्यार किया, प्यार करना कोई गुणा है, ज swings से भरुशा उड़ गया, आपने कोई गुनार नहीं किया दो गोर अन्या है बोस उसने मेरे बोस को दो का दिया है यकीन करना थोड़ा मुश्किल है वैसे कहानी फिल्मी होने वाली थी पर यहाँ गड़बड की गंध तो जरूर है बस करिये बॉस यहां सब चाहते कि मैं खूल के आजूर हूँ मुझे प्रेम के जाल में, I mean मेरे बॉस को प्रेम के जाल में फसाया आवन तिकाने एव अगवार यह कुछ देखने से पहले मैं मुझा हूँ एव उपरवारे, यह क्या दिया तुझे मुझेए इन फळल भूल था कोई मतलभ नहीं है जिन्नकी में बार तुझे क्यों चोले किया चयक्यों मुंह भूरे मुझे कियो को मार है? क्यों मार रहे मुझे कियो उस्कूल है? इस सबना रोको ने और सारा इस्वाम अभंधिका पड़ल रहे मैंद हिए पुझी कि घया और आप समझे क्यो मार रियो हम ने पेज भूक मेह उनक को वारना पर जिर पिए और फोल्क न कन खकेकर कोजो मुझे जाहे मुझे से ड़ाजा मैंडम इस पॉल्क को मार dealt में को जो है न जब हरिma है रोल जुकी Michal मा, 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 यह सब तुम्हारी वजे से हुआ है, तुम्हारी वजे से इस शी गुंट बी फाइन, डून फरी, शी संडर ऑब्सरविशन, विल टेक के अब टॉक्टर ने, उन्हें गहरा सदमा लगा है, कॉमा में जाते-जाते बची है, पर इस सदमे की वजे से उन्हें साइको समयाटिक अटैक आया है, यह कैसे बीमारी है, यह बीमारी थोड़ी वीजिए से है, किया मनों दीख सते है, जलो चलो चलो, चलो मा, मा मा अवन्तिका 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 यह जब तो महरी मज़े से हुआ है अगर मा को जिन्दा देखना चाहते हो तो अवन दिका को लिक रहा हुआ है मुझे कुछ नहीं पता आसमान से पाता आसे कहीं से भी डून करना उसे लिकिन लेकर रहा हुआ है मुझे मा को सही सलामत देखना है और कुछ नहीं जाओ और उसे लेकर आओ उसे बिना लिया मताना हाइ अर्जिंटली क्यों बुलाया और तुमारी शादी कैसे रही मां हॉस्पिटल में है ओनो इशी होके है मुझे तुमारी है चाहिए हाँ बोलो क्या करना है वो बार बार तुमारा ही नाम ले रही है मेरे पास एक नया प्लान है हम इस प्लान का दूसरा एक्रिमेंट बना लेंगे तुम्हारी मां कोमा में है और तुम यहाँ पर कॉंट्राट लेकर आयो यूरे सचल यूनो वाट राइट वो कोमा में नहीं है बस साइको समाटिक अटैक है मैं यह सब मा की भलाई के लिए कर रहा हूँ अब मुझ से यह सब नहीं होगा अवनतिक got क Zion इसुम्हें तुम मेरे डाइप की हो भी नहीं हाहा सच में मैं तुम्हेरे डाइप की नहीं बोलो मुझे वह तो भरी भरी लड़किया पसंद है और मैं हरी भरी नहीं हूँ ना मुझे के बता तुम ऐसे दिखते थोड़ी हो तो जाओ अपने लिए कोई हरी भरी धून लो जाओ टैक्सी अवंतिका सुनो तो मैं तुम्हें जादा पैसा दूँगा अब समझ गाए मैं अवी तब कुवारा क्यों इसलिए है अवंतिका मुझे बैंक बैलन्स दिखाने को कहा था ना, करल ही मेरे अकाउंट में 25,000 यूरो क्रडिट हुए है, मेरे पास अप्रोटल 37,000 यूरो है, इतना तो काफी होना चाहिए ना, नहीं, इतना काफी नहीं है, ना तो तुम्हारी शादी हुई है, ना जॉब गारंटी है, कम से कम 75 यूरो की जरृत होगी, मुझे पहले इंस्पेक्शन ओफिसे से अपॉन्मेंट कैंसल करनी होगी, नो, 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 यू गॉट में रॉंग, कैंसल मतलब पूरी तरह कैंसल नहीं हुई, मतलब, अक्चली, शादी के दिन ही साम की मॉम को अटैक आ गया था, वो अभ शादी नहीं करूंगी, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना मा के ठीक हो जाने के बाद शादी कर ले, इन फैक्ट मैं और रड़ी साम के घर में शिप्ट हो चुकी हूँ, प्राक्टिकली मैं शादी शुदा हूँ, आप ये बात इंस्पेक्शन ओफिसर को बता सकती है, असल बा ये मैं तुम्हारे लिए नहीं करें, आंटी के लिए करें, बताओ तुम्हारे नाया प्लांग क्या है, और कांट्रेक्ट चाहिए शुक्रिया, तुम देवी हो, मैंने तुमसे जो पैसे बढ़ाने की बात की थी न, पर मैं तुम्हें पहले जुतना ही पैसे दोंगा, चलेगा न तुम्हारे मैं हॉस्पिटल में है और तुम यहां बारगेनिंग कर रहे हूँ, हाओ किन यू बी सो हाटलिस ओहो, दयाग की देवी, ऐसा होता तो तुम फ्री में मेरे लिए काम करती ओहो, ओहो, रुको, रुको ठीक, मेरी किस्मत मेरा साथ दे रही है, अब मैं तुम्हें प्लान समझाता हूँ, उनसे कहना है कि तुमने मुझे माफ कर दिया है और तुम मुझे एक आखरी चांस दे रही हो, उसके बाद मार कुछी दिनों में डिस्चार्ज हो जाएंगी, एक बार वो ठीक हो जाएं, फिर तुम्हें घर के, सारे मेंबर्स के दिल में एक एक करके, तुम्हारे लिए नफरत पैदा करनी होगी, तुम्हें उनकी जिंदगी नर्ग से भी पत्तर बनानी होगी, उन्हें ये कहने पर मजबूर करना होगा, कि सैम अगर तुम्हें आवंतिका चाहिए, तो तुम्ह हम सब को भूलना होगा फिर मैं काऊंगा मेरा परिवार ही मेरी दुनिया है और मैं अपने परिवार के लिए अपने प्यार की कुरबानी दे दूगा फिर मेरे प्लान की हैपी एंडिंग हो जाएगी कैसा लगा एकदम वहियात तुम्हें पता है मेरे पास ना एक बढ़िया आइडिया है इस बार हम तुम्हारा घर छोड़ कर कहीं और रहेंगे एक्स्ट्रा बेडरूम ले लेंगे और हां रेंट मैं नहीं दूंगे पर क्यों हमारा अलग रहने का आइडिया इन्हें पसंद नहीं आएगा इन्हें अनकंफ़टिबल फील होगा इट विल बिल प्र रहने का आइडिया पिलकोल पक्वास है होगी सामू वेट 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 ऑगी फाइन है चलो हास्पिनल चलते हैं hmm ma अंटी मैं एंटी मां अवंतिका को पसंद करने लगीए मुझे नहीं पता अवंतिका को घर लाना ठीक रहेगा यँ नहीं रहेगा धीरे धीरे कहीं मैं इस दलतल में धस्ता तो नहीं चाह रहा हूं मुझे अब कुछ पीने की जरूत है अब आपने काम की बात की है सर वैसे भी पीने के लिए वज़े की जरूरत नहीं होती लेकिन दो-चार पैक से आपका दिमाग हलका नहीं होने वाला फिर? सीट बेल्ट लगाईए अब मिलेंगे हम लैला से मेरे पिछवाडे आग लगी है और तू मुझे यहां लेकर आगे अरे बॉस एक बार तो आईए ना आपकी आग बुच जाएगी देखिए देखिए सरा तू जा और जा कर उनकी सब भरवता त्यम कर आप यहां पर बैठिए बैठ जाएगे तू का जा रहाए बस एक मिरट मैं मैं आवी आता हूँ आप बैठे रहेगे जादी आना हाँ हाई हेँ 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 किछ और यह सैम का बरता हो कुछ बदलते हैं या रहा है दीजी अवंते का होस्पिटल आई थी भाया उसे लेकर आए थे मा को होश आ गया है उन्होंने उसे बात भी की क्या बात है सुनकर चैन मिला यह तो बहुत अची ख़बर है वैसे सैम अवंतिका को वापस ले आए यह तो ठीक है पर यह बात बनी कैसे यह जाना जरूरी नहीं है मामा वह वापस आगे यह बहुत है हो सकता है वो सिर्फ दीदी को देखने आई हो हमें नहीं पता उसने सैम को माफ किया भी या नहीं अब जिसने उसे धोखा दिया अगर उसने उसे माफ कर दिया तो कुछ भी हो सकता है दाल में कुछ तो काला है कहीं पूरी दाल ही तो काली नहीं इस वक्त दीदी का फोन हलो मैडम हे कि शुर काऊं तो प्लूप सैम से बात कराओ मेरी मैं उन्हें लेकर आता हो ना नहीं बस इतना बताओ तुम दूरा भी काऊं ठीक लोकेशन भीजता हूं हाँ जल्दी करो हा जल्दी का फोन आया था उसने मुझे भी कॉल किया था पर मैंने कट कर लिया सर और गलती से मैंने यहां की लोकेशन उनको भीजती सर क्या एक नंबर का गड़ा हूं सर अ आप देनी हैं माफ कर दीजी हामें जाने दीजे यह जो आला मुखी अपने उकने वाली सर जल्ना अब रुगोंगे उतना थुपोगे अरे रुगए मैं अरे रुम्चा मेरी माँ भागो सर भागो भागो जलाट क्या सोच कर तो नों जीपीए रोकेशन पर एड़ा में आप शर्ण फाने नीचे वहां चरो जो अरे तुम आया ओं यहां पर है रेस्टों नीचे चरो पकड़ा गया ज्यादा मासूम बनने की जरुर नहीं है किशोर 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 और यह मुसीवत हो गई है चरा आजा और अ आजाओ चरो भी आप अरे बाप रहें यह लोग यहां प्रेक के लिए नहीं लेख के लिए आए रहें छिठी जिठी तिप्रिन से भाम हॉए यह सब करते हुए तुछी शब नहीं गळाल Boss, boss please you take over Didi, यह सब प्यार की वज़े से हुआ है यह लड़की जो डांस कर रहे है न किशोर इससे प्यार करता है कॉनसी? कॉन है वो लड़की? कॉनसी लड़की? तुम चुआ तो यह भी पता दीजिये वह वाली वह वाली? उससे मैं प्यार करता हूँ मेरे डाइप की यह सब क्या चल रहा है वो, हम उसे समझाने आये थे कि वो यह सब छोड़कर हमारे परिवार का हिस्सा बने है मुझे कुछ समझ में नियारा में जा रही है बाइ स्वर्णा बाइ कर रहा है? मैं तुसे बहुत करने आई तो चल बाइ सर क्या कर रही है मामा जी हमाने साथ आय थे पता नहीं कहां रहे थे वह इस जुगे में कभी आते भी नहीं तुसा पर देंसा घौर कली युग है ए उपर वाले बीटिफुल बीटिफुल कहां है यह सर्फ वह तर वाल यह इत्र, गुलाब के इत्र लौनाट यह थे है, है, है शुवीड़ वहाँ है यह थे प्रोड़ यह कहाँ प्रोड़ वह झाल सच सच बताओ अवंतिकार ने तुम्हें माफ किया वो शादिक लेत यार है पता नहीं सोड़ना मैंने उससे पूछा नहीं मैं बस मां के घर आने के इंतजार कर रहा हूँ मां को खर ले जाओ चलिए मां अराम से तुमने हमारी बहुत मदद की है हमें बड़े खुशी है कि तुमने सैम को एक और मौका दिया कोई बात नहीं मेरी जब भी ज़रूत पड़ेगी मैं आजाओंगे इतना ओर एक्टिंग करने की ज़रूत नहीं मेरी मां की तवियत खराब है तुम्हारी मां के नहीं चिल आम जस्वर्मिंग अप मुझे इस सैम पर भरोसा नहीं है साम को एक और चांस देने से पहले मुझे इस पर 24 7 नजार रखनी होगी तो कल से मैं इसके घर में शिफ्ट हो रही हूँ चलेगा ना ए भगवान तुम दोना ऐसा बगवास आइडिये को मान कैसे कही शादी से पहले एक सांत रहना हमारी संस्कृति नहीं है जब जब रखो फेस्बूक ने हमें तुमारी सारी संस्कृति के बारे में बता दिया है उसारी फोटोस फेक थी उन पर यकिल मत करो स्वोड़ा सब्सक्राइब यह मी रखो हम सारा सामाने है चला हम चलेए बाइ और युआ के पाम में चले चलो तुम्हें मैं बात में देखूँगा ज़रा रुखो अवन्तिका यहां आचुकी है उन दोनों को कुछ वक्त के लेने दो लेकिन आपकी बात समझ में नहीं आई मैडम वेवकूफ इसका मतलब क्या कहते हैं उसे प्राइवसी चाहिए उन्हें ओ प्राइवसी मैं आउट हाउस में शिफ्ट हो जाऊंगा फुल प्राइवसी मिलेगी क्या बख्वास कर रहा है प्राइवसी किशोर यहीं रहेगा और सुर अपना सामान उटा और सारा का सारा अंदर रख मुझे सिक्यूरिटी चाहिए ऐल प्रवाइड सिक्यूरिटी किशोर आथ से हमारे साथ रहेगा बच्चो के कामरों में ठीका में में और सार से में बहुत जादा प्यार करता ह। उनके बगर में रहनी भायनी चरहा है और मेरे मेरी बच्चो के अगर आएगिga पहर हुआ है सर्य बच्चो के इंज दॉल्स्याल सर्युल्स हूँ कर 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 हह हम एक अफ्टिका, हाई, हाई, हुआ, हाई, हाई? वह वाट दा है, साम, तुम्हें पदा है, वह वो सिविखिनी महिंगी थी, तुम्हें तुम्हें पढ़े उसे पैसे बिदेना पड़ेगा तुम्हें। बंद रखो इसलिए मैं लोगों से प्ली रफरत करता हूं ये जगे कोई बार नहीं है उद्रो उद्रो अब यहां के नियम सुन लो यहां का एक भी समान इधर से उधर नहीं होना चाहिए यहां पर धूम्रपान, मद्यपान ऐसा कोई भी पान करने की अनुमती नहीं है तुम यहां पर्फ्यूम भी मेरी अनुमती बिना नहीं लगा सकते हैं चल सम्भू सर नेक्स टाइम बाहर जा के स्मोक कर लोंगी वैसे भी मैं पर्फ्यूम डियोडरन यूज नहीं करती जूट जूट बोल रही हूं तुमारे पास से तो खुश्बू आ रही है यह मेरी नाच्रल फ्रेग्रिंस है नामुमकिन तो ठीक है मत मानो वैसे भी तुम्हें इस चीज़ों ते इतना लदाव तो यह मेरी ओशीडी है इसके बारे में तुम्हें समझाने की मुझे कोई जरूत नहीं है क्या सेंबू जी यू रेली फणी राइट अच्छली तुम्हारे साथ रह भी नहीं सकता यह सब कहने माली तुम कौन होती हो तुम्हारे परिवार ने तुम छोड़ दिया और तुम यहां मेरे सीने पर बैठ कर मूंग दल रही हो हर्णातफ़ रही हो अवन्तिका? पावतिका बोलो क्या चाहिए तुम्हें गुरा अफ्रनून अवंतिका मैं यहां कल रात के लिए तुमसे माफी मांगने आया हूँ मेरा वो मतलब नहीं था तो फिर बोलो क्या सॉरी इसके पच्चात आप के लिए क्या मैं तुम्हें डिनर बर ले जा सकता हूँ जहां सिर्फ हम दोनों जहां शेफ सिर्फ वाही बसन का खाना बनाए देखती हूँ मेरा क्या मूट बनता है इसके पैसे दे देना मुझे लगा था हम किसी महेंगे रेस्टरांट जाने वाले हैं पर मुझे तो पता ही नहीं था कि सैम मखी चूस है अवंतिका यह पहली बार है जो मैं किसी के लिए खाना बना रहा हूँ इसी खा तो मुझे डर है आजाओ गरमा गरम और लजीज खाना रढ़िये इसे गरम खाओ तो ही अच्छा लगता है अगर बुरा लगे तो मुझे माफ कर देना क्यों न हम सोफे पर आड़ाम से बैठ कर टीवी देखते हुए खाएं हम पहले यहां खा लेते हैं फिर सोफे बैठ कर टीवी देखेंगे यह अच्छा ऑप्शन रहेगा नहीं ओके, मिस्टर ओसी डِी सर अच्छे बच्चों की तरह हम यही पर बैट कर खा दे हैं, ठीक है? Cheers! Yellow bread. Thank you. सुनो, अवंतिका, मैं तुम्हारे बारे में ज़्यादा जानता नहीं. कुछ अपने बारे में बताओ ना. Oh, madam, आराम से. मैं हेदरबाद में पैदा हुई थी. जब मैं साथ साल की थी, तो अपने मामा, पापा, दीदी के साथ यहां शिफ्ट हो गई. उसके एक साल बाद, अमायरा का जनम हुआ. मतलब तुम घर में मंजली बैन हो. हुआ, अनन्या दीदी. देज़ साल पहले एक कार अक्सिडेंट में उनकी और उनके हस्बेन की मौत हो गई. है, भावान, I'm sorry. इस ओके. बट अमायरा, वो जनली, मेरी जान है. माई बेबी, माई एवरिटिंग. उसके बाद, मैंने कॉलिज जॉइन कर लिया. फर्स्ट ये में, अमित नाम के लड़की से, मुझे प्यार हो गया. घरवालों को वो पस्द नहीं था. उन्होंने समझाया की, उसके साथ मेरी लाइफ स्पॉयल हो जाएगी. यही कि वो लड़का मेरे लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है. सेंकेंड ये में, मैं, अमित के साथ लिजबन भाग गई. इससे मेरी पेरेंट्स को बहुत दुख हुआ, और वो अमायरा के साथ इंडिया चले गए. उन्होंने फिर कभी मुझ से बात नहीं की. उन्हीं ये भी नहीं पता कि मैं जिन्दा हूँ या नहीं. पर कभी-कभी अमायरा से बात होती है. अमित के बारे में उनकी राय सही थी. मेरा और अमित का साथ कुछ ही पलका था. उसके तीन साथ बाद में वापस पोड़ चुकला गई. इसी वज़ा से मेरी पढ़ाई पूरी नहीं हुई और मैं एक वेटरिस बन गई. तुम्हें लिए लगता कि तुम्हें अपने ममी बापा के पास वापस जाना चाहिए? मैं अमित के साथ उनकी मर्जी के बिना भागी थी. अब वापस नहीं जा सकते. अब फैसला करने का हग मुझे नहीं, उन्हें है. Hopefully, someday, I miss them. Amaira, hello, hello, Amaira, hello. Mewka mobile है, यहां इसका network problem है, तो मेरा phone उज़ कर लो. Sure? हाँ, baby, मैं हूँ. यह किसका नंबर है? यह मेरे roommate का नंबर है, इसे भी सेप कर लो, एमर्जनसी में इस पर call कर सकती हो. roommate? बताया था ना, साम बश्रिवर राओ के बारे में, जिसके साथ मैं टेम्फररी रुम शेर कर रही हूँ. Oh, that! hot old man! हाँ, हाँ, बताया था था राओ के बारे में. हाँ, हाँ, वही hot old man. Oh, वह तेरे साथ है क्या? ओलना, तो बात क्यू नहीं कर रही है, तो यहीं आसमीं कैचाए क्या? हाँ, यही है, मैं बाद में बात करते हूँ. I love you, bye, बाद में बात करते हूँ. Okay, bye, bing, bye. hot old man. I'm so sorry. I'm so sorry. मैं टिशु लेकर आदी, और से साफ कर देती हूँ. चिल्ल अवंतिका, very very hot older man को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता. तुम्हें पता है कि मैं कितना hot हूँ. पर मैं कितना खोलू यह नहीं पता. और आतारा हूँ. अंपूरा वे लोगानी चेन कितना हूँ. बूंपूरा एंपूरा और देता चैयाके अेई स logs ववेृूरा फ authentic साफूरा करे यहाँ. तुम्हें कसरत करनी चाहिए हारी भरी लड़किया जो बसंदे तुम्हें चलो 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 रूप क्यों गए चलो ठीक से करो वान, कम ओन, हार्डरेड ओके सांबू, यह तो बता अगला प्लान क्या है, सारा प्लान बनाया जा चुका है, रेमोट दे न, हमारी पहरी टागेट होगी, मेरी बहन श्वेता, मुझे नहीं पता श्वता, अरे मुझे कैसे पता होगा, तुमने मुझे डाइपर समालने को कहा था, पता न, कहां चले गए, तुम्हारे पास कोई और काम नहीं है, हमेशा घर में ही रहते हो, और क्या करूं, मैं ये सोच कर आया था, कि शादी के बाद मैं विदेश में रहूँगा, जब यहां आया तब पता चला, कि मुझे यां बच्चों के डाइपर बदलने के लिए लाया है, इस घर में पैंट तुम नहीं ये पैंटी है, तुम तो जान बूच कर कुए में कूद गए, तुम्हारी जिन्दे की तो नर्क बन चुकी है, मुझे तुम पर दया आ थी है, हमारी दूर्शी शिकार होगी, संगीता, बहुत अचा लगा है बेटा, ये हेस्टाइल बहुत बुरे लग रही है, नहीं बेटा, स्कूल के लिए परफेक्ट है, अच्छी लग रही है, हे अब अवंतिक है, ये अच्छी लग रही है ला, मुझे भी एस्टाइल बिल्कुल नहीं अच्छी लगी पर ममी मेरी बात ही नहीं से ऐसी बात नहीं है तुम्हारी ममी तो बेवकूफ है अगर तुमने इनकी बात सुनी तो यह देखो इनकी तरह बन जाओगी इसा बनना है नहीं नहीं तो अब मैं तुम्हें स्टाइल दिखाते हैं यह जी है मैं दिखाओ इसे कट कर ले हाँ क्या अवन दिखाने यह सखी वो खुद को समझती जया है यह तो सा सार बत तमीजी है मैं अभी उसे फोन करता हूँ और तुरंट उससे ब्रेक अप करने के लिए भोलता हूँ अपना मुह बंद रखो इतनी बड़ी बात भी नहीं है पर मेरे लिए वो समझती क्या है अभी वो परिशान है परिशान वो नहीं है संगीता परिशान मैं हूँ वो मेरे परिवार की बिजदी करें और मैं देखता रहूँ कभी नहीं अब चुर भी करो वो लड़की है तुम्हारे लेनी आई है मा के लिए आई है दया कर रही है हम पर और कोई लड़की होती है लाता तुम्हारे हड़ी पस लिए कर देदी समझे तुम मेरी बात सुनो वैसे भी तुम्हारे पास कोछ चीज़ हमें बचा है मेरा मतलब है तुम्हें जल्दी कुछ करना चाहिए न हमारी बात मान जाओ स्वार न आर तेरी बारी है ईस पर पहले आवन्दी का का हक है विए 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 अरे बात देख यहाँ आप पर फुल स्टॉप लगना जी है कहीं आप अमर होकर तो नहीं आई है ना ऐसा लगता नहीं कि आप ज़्यादा दिन टिकेंगी अवान दिका यह तरीका तुमाना मां से बात करने का ए शांत हो जाओ ठीक ही तो कह रही है सभी कहते हैं मेरी जीवन रिखा बहुत नंबी है सज बोलने के लिए हिम्मत होनी चाहिए इनसान में मैं इस घर से कभी नहीं जाओंगी कहीं नहीं जाओंगी यह हो मेरे तुम यह आइडिया तो फ्लॉप हो गया तुम्हारी बत्तमीजी परवी इन लोगों को तुम दे भी नजर आ रही है कोई बात नहीं साम मेरे पास भी कमीनेपन का सर्टिफिकेट है अब मैं इसे अपना ए सर्टिफिकेट दिखाती हो मत करो सर्ट शुब काम में उंगली करना अच्छी बात नहीं होती लेकिन मैंने तो भोड़ दिया प्लड़ी साइको फैमिली हां अच्छा मजा कर रही हो मैं सेक्सी नहीं दिखती ये ड्रस मेरे हस्बन ने मेरे बादे पर गिफ्ट की थी मुझे लगा ये पकवास है पर अब अच्छी लग रही है मुझ पर अच्छा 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 सिर्व अच्छी नहीं हां बहुत जदा हाट लग रही हो ये कौनसा पर्फ्यूम है वही है पुरानी वाली मैंने श्वेदा को नया वाला दिलाए था लेकि उसने मुझे नहीं बताया सही बात है जोला रुको ना कोहान आये अरे अरे छोड़ो जा करियो सब देख रहे है ओए फैंक यू अरे लेकिन बाग क्या है क्या तुमने सोड़ना को किस किया उसकी तो आलत खराब होगी होगी तुमने देखा रही अपने हस्बेट को बेडरूमें लेकर गई उसके बाद क्या हुआ एई साह चला ओके तुम चलो मुझे जरूरी काम है थोड़ा लेट होगा चलेगा न तुम कहा जा रही हो क्या साल लो क्या साल लो तो रास्ते भी है मैं तुम्हें छोड़ देता हू अरे वह किस किस इधार आना लाइफ में रोमैंस नहीं और नाम की शुरवात में किस किशोर बोला करो जल्दी बात्रूम वहां पर जल्दी चले जाओ बात तो सुन मुझे रोल पेपर चाहिए थोड़ा अर्जंट है रोल पेपर हो या पेपर रोल हो क्या फर्क पड़ता है काम तो एक ही करता है अरे यार यह मतलब नहीं है मैं सुट्टा की बात कर रहा था सुट्टा मतलब क्या चीज़? औरे, सुट्टा नहीं जाबता है, नहीं, गाजा, बसे हैं, सर, ये पूरी तरह से इलीगल है, सर, इसके लिए आप अरेस्ट भी हो सकते हो, सर, ये आप एंटी सुचल और एंटी नेशनल हरकती कर रहे हो, ठीरी बोलना, ठीरी बोल, एक हफते से मैंने सुट्टा नहीं मारा, कोई कोणा डोड़ कर सुट्टा मारने में क्या बुराई है, कहीं किसी ने आपको पकड लिया तो, क्या अच्छा लग या, सर, आप खुद सोचिए, इसके अंदर जाते ही, हम जन्नत की सैर पर निकल जाएंगे, नो सर, I will not allow this, you will have to be silent, just be silent, silence, I said silent, I will not listen this, oh my god, please save this family from this illegal intruders किशोर, किशोर, अब जाकर पंच्छी आजाद हुआ है, अब इसे उडान भानी है, पर इसका क्या मतलब हुआ, तूने देखा, हाँ, देखा मैंने, अब देखना, ये अच्छा आसन है, meditation is the solution for every headache, किशोर, तो यहाँ क्या कर रहा है, चक्र गैस आप कर देजा, ये घर में इतना धुआ क्यों फेला रखा है, दम घुट रहा है, किशोर, क्या क्या कर रहा है, हाँ, I don't know, but it's crazy, मुझे कुछ भी याद ने आ रहा, मैं सब कुछ भूल कहा हूँ, अरे, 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 जस्तिन तिम्बर भाई, तो वो क्यो रहा है, भाई, मुझे याद नहीं है, तो पर किस बात के लिए रो रहा है, मुझे भूल गया, उसे याद कर रहा हूँ, तुने बहुत अच्छा किया, किशोर, जो इसे जला दिया, सभी को जन्नत की सेर करा दी, वैसे ये सैन कहाँ पर है, उसके प्लैन के बारे में मुझे कुछ पता नहीं चल रहा, क्या रे, मैश, तो हमेशा मेरे बेटे के पीजे क्यों पड़ा रहता है, मैं कुछ नहीं करूँगा, सत्तिकी हमेशा जीत होती है, समझी दी जी, मुझे ये कहते हुए शर्म नहीं आ रही है, पर वो लड़की क्या नाव उसका है, अवंतिका, वो लड़की स्मार्ट बनकर निकल गई, और आप लोगों को जरा भी बुरा नहीं लगा, वो बहुत अच्छी लड़की है, बहुत अच्छी लड़की है, वो सैम की दीवानी हो गई है, पर उसकी दीवानी उसके बरताब से मैच क्यों नहीं हो रही है, उसकी बात का आपने जवाब क्यों नहीं दिया, अच्छा दीदी मैं एक बात पूछा पूछ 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 वो सैम को लेकर चली गई पर भी आपको कभी अकेला मैसूस नहीं हुआ मैं बिस अरे उसे अपने सिर पर ऐसे ज्यादा चड़ने मत दीजिये दी अगर आप ऐसा ही सहती रही ना तो वो आपके बेटे को ही आपसे छीन लेगी फिर आप क्या करेंगी तब कैसा लेगे आपको कभी सोचा है इस बारे में हाँ एक किश्चूर जाकर कैस बार करते हैं ऐसे क्यों खड़ा है लग रहा है जैसे कोई छेमिया अपने कस्टुमर का इंतजार कर रही है छेमिया आप मुझे कुछ याद आ रहा है रौफल आइड तो गो तो दे लू क्या गा टैंकी खाली करने टो पुद्ध आठी हें अग्या अग्या आठी जायर ने सब्सक्राइब तो याद ने आर रहा अ कर याद ने हैं उड्री आर्व और यो कम याद ने रहा रहा मुझे मारेगा तू ए बगवान इसकी आंखे इतनी लाल क्यूं है लगता है इसे जूर से लगी हुई है ब्रडी डाक फेलो मुझे हुशिया रहना पड़ेगा सॉरी सर पहले आप जाईए मैं बाद में आऊँगा सर मैंने सॉरी बोला ना सर कुछ तो बोलिये न सर जब मैं बोलू तब मत बोलिये मेरे बाद बोलिये ठीक है सर मैं तीन तक गिंती किनूँगा फिर आप बोलना सर ओके वन मैं एक नंबर करने आया हूँ मैं यहाँ एक नंबर करने ही तो आया हूँ हाँ मैरा हालो मैंने अभी तेरा मैसेज पढ़ा तो अमित से मिलने क्यों गई है तेरा दिमाद तो चीग है आयो ग्रीजी रिलाक्स रिलाक्स किदो इस नोट लाक्स जोईंट अभी भी उसके साथ है उसने मुझे बताया कि वो अभी लिस्बन में है और वो मेरे पैसे लोटाना चाहता है बस वही लेने जा रही हूँ लिस्बन लिस्बन तुम्हें ये सब करने की जरूरत नहीं है अभी के अभी घर आजाओ अमायरा प्लीज मैं नहीं चाहती तो मुझे दुबारा मिलो अच्छा मैं बाद में बात करते हूँ अभी भास निए लिस्बन लेकिन यार तो आज भी हूना तेरा कम अमिद अरे कम ना बाबा अमिद गाइस और यू प्लीज शो शो मैं प्लीज प्लीज गॉएड it looks like she's his ex-girlfriend अमिद मेरे पैसे दो मुझे जाना है बैठो ना यार इतने सालों बाद मिले हैं दो चार बातें दो कर ले तुम्हारे पैसे हैं दे दूँगा मैं बदल गया हूँ यार हलो हलो साम मैं अमायरा अवंतिका की छोटी बहन हाई अमायरा अवंतिका कहीं भाहर गई है मैंने तुमसे बात का निकले फोन किया है तुमने उसे अमिट से मने के लिए क्यों भेज दिया मैं समझा नहीं तुम्हें नहीं पता वो क्या कर सकता है तुम्हें पता है उसने उसके साथ क्या किया था नहीं अमिट I don't want to talk about the past सी तुम्हें जरा भी नहीं पतली अमिट इतने सालों बाद हम मिल रहे है लेकिन तुम जब से आये हो तब से ही साला फोन बज़े ही जा रहा है अमिट, गिमी माइ फोन अरे चिल यार नहीं दूँगा, फोन ही तो है अमिट, डूँगा, जरा भी नहीं अमिट, डूँगा, डूँगा, गिमी माइ फोन मैं तुम से बात करे हूं, मेरा फोन दो अमिट, अमिट, अपनी एक्स गर्फेंड से मिलना आठा सुचा बिना किसी दिस्टरबंस के बातचीत करेंगे यह विसे प्लाव। आप। अब यह रखностरू स सम्भाश्व राव। अमिट, यवन चाहिए है अमिट, यून वादू मुझे आठा चाहिए मुझे अब जाना चाहिए जिसके में एक्सी पालिए, यह बहुँगा अँगए ते बत्यव करी और एंट से सहिंग edeगत धुम्यांट आफ से फोड़ की । जास टेक इसमेन आट टिर्वार वहें तो यहां तुम्हग केसे एए मुझे पच्नि पच्छी मां तर्वास तक्रागी चलो घर्टेन है संद्छी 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 संद्छ तो ये है तेरा संभाशिवरा अरे बापरे अरे मैंने तो सुचा था कोई जवान लॉंडा होगा ये तो आदा बुढ़ा निकला रे तो सा प्लीजवरा सा प्लीजवरा, तो सा रे रे लॉवरा मौरूश नहीं नहीं प्लीज साप प्रहे दो मारो इस कमीने को साप प्लीज मारो इस कमीने को कमीने को मारो इस घ्लीज साप लिल मैं मारो इस कमीने को कि अाव इस कमीना ये रगो, तो आने परसे तुम इतनी बड़ी बेवकूफ हूँ, अगर कोई तुम्हें दुबारा मारे, तो उसका सिर फोड़ देना, या फिर मुझसे कहना, मैं तुम्हारी साथ हूँ, क्या करी हूँ, कोई ऐसा कर भी कैसा सकता है, उसकी हिम्मत कैसे हुई, तुम्हें एक हिम्मती लड़की हूँ, वैसे तुम इतनी बड़ी-बड़ी बातें करती हो, महीं ठोक देना चेदर साले को, मारो इस कमीने को, बोलो-बोलो, एक बार फिर से बोल के बताओ ना, तुम्हें ये सब मजाक लगा, ये आपको मुझसे नहीं किसी और से कहना चाहिए, बॉस, अवंतिका है ना, मुझे नहीं पता है बॉस कि आपको ऐसास हुआ है या नहीं, यूर इन लव, आप उसे कहते हैं क्यों नहीं बॉस, ये तो क्या कह रहा है, मेरी उम्र देख, और अवंतिका की उम्र देख, आपको और लड़कियों के साथ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है बॉस, तो फिर अब क्या प्रॉब्लम हो गई तो समझा नहीं, ये लड़की उन लड़कियों से अलग है, वो सब आने जाने वाली थी, मैं उन लड़कियों के लिए कभी सीरियस नहीं हुआ, पर ये लड़की सबसे अलग है, मैं भी सोचता था, कि मैं हमीशा अकेला ही रहूँगा, जब से अवन्तिका मेरी जिन्दगी में आई है, उसकी हासी, उसका बोलना, उसका खुस्सा, मैं अवन्तिका को कभी भोल नहीं पाऊँगा मैं जानता हूँ मैं उससे कुछ नहीं कह पाऊँगा, मुझे डर है, माने एक बार मुझसे कहा था, कि हर चीज़ का एक सही वक्त और सही उम्र हो दिये बिटा, पर उस वक्त मैं नहीं समझा, कि जिन्दगी के सही माइने क्या होते हैं, ये बहुत खुबसूरत है, पर आप जाके मुझे हैसास हुआ, कि बहुत देर हो चुकी है, अगर आप मैं अवन्तिका से अपने दिल की बात कहूँ, ये एक खुदगर्जी होगी, कैसी खुदगर्जी बोस, आपको लगता कि उम्र बीच में आ रही है, कभी आपने उससे पुछा क्या, एक बार वो नादानी में गलती कर चुकी है, मैंने चाहता कि ये गलती उससे दुबारा हो, अवन्तिका के लिए ही अच्छा होगा कि मैं उससे दूर चला जाओ, क्योंकि अब कुछ बुरा हुआ, तो वो बर्दाश्ट नहीं कर पाएगी, देदी, आपके बेटे को तो अपने और पराय से कोई मतलब नहीं है, पर आप हमेशा अपनों के लिए ही जीती आई है, मुझे अब सिर्फ इसी बात का डर है, वैसे अब कुछ भी हो, पर मैं हमेशा आपके साथ ही हूँ, ए, ऐसी बाते क्यों कर रहा है, जब भी बुलाओंगी, तुझे दौड़ कर आना पड़ेगा, देदी का खयाल रखना, नमस्ते मामा, अब मैं चलता हूँ, बैग में ले लिता हूँ, लई, हाँ, वो चल दिया जाएगा, अवंतिका, जैसी बात हुई थी, तुवारा फाइनल चेक रेड़ी है, काम पूरा हो तो यह मिल जाएगा, अवंतिका, खाना अच्छा बना है, अवंतिका को आने दो, हालो, हाई, माम, आपको कुछ चाहिए, माम को गोभी के पराठे तु, अवंतिका को दो बेटा, अवंतिका गोभी के पराठे, क्या हुआ, अवंतिका, अवंतिका, नहीं चाहिए, खालो, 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 क्या लगा रखा है, हाँ, हरोज बस यही खाते हो, क्या, एक ही चीज, हरोज, बात यह है, सैम के पापा को गोभी के पराठे बहुत पसंद थे, वो हर संड़ी घुबी के पराठे ही खाते थे, उनके जाने के बाद में हर संड़ी घुबी के पराठे बनाया करते हैं, किसी होरर स्टीन की कहानी लग रही है, वो तो मर्द चुके है, आप हमें क्या ठोचक कर रही हो, मुझे लगता है आपने दिन रात उन्हें यही एक चीज खिला-खिला कर मार डाला और अब मुझे भी मारना चाहते हो Stupid people, bloody sentiments मुझे लगता है इनके मरने के बाद यही टॉचर हम सब के साथ भी होगा What the hell तुम्हें कुछ कहना है बताओ मुझे तुम्हारी परवरिश में मैंने कहां गल्दी कर दी बताओ मुझे तुमने मुझे जाने दा बेटा मुझे पता है तुम इससे नाराज हो पर हमने तुम्हारी साथ क्या खलत किया मैं तुम्हें इस परिवार का हिस्सा मानती हूं हम तुम दोनों से बहुत प्यार करते हैं हम हमेशा तुम्हारे भले की ही सोचते रहते हैं चाहते हैं कि तुम दोनों हमेशा खुश रहो बोलो कहा गलती हो गई हमसे तुम दोनों हमसे नफरत करते हो ना तुम सही हो मैं ज्यादा दिनों की महमान नहीं हूँ बस जानी से पहले तुम दोनों को खुश देखना चाहती हो पर मैं पर अब मेरे अंदर इतनी शक्ती नहीं है बिटा जाओ यहां से फर्क नहीं पड़ता तुम दोनोंने क्या सोचा पर जहां भी रहो खुश रहना अवन दिखा अवन दिखा अवन दिखा अवन दिखा बोलो यहीं फाइनल पेइमेंट थी ना किस तरह के इंसान हो तुम् तुम्हारे अंदर फिलिक्स नहीं है इस सब के बाद भी मा से शादी की बात तक नहीं की वो तो सिर्फ इतना चाहती हैं कि हम तुनों खुश रहें जानते हो सचा कौन है तुम्हारी मा अगर तुम्हें शादी नहीं करनी है तो जाकर उनसे कह दो उनके सामने सच बोल दो सब ख़त्म कर दो पर मैं उनके जजबातों के साथ इस तरह नहीं खेज सकती साम आखे तुम्हें एमोशन से इतना डर क्यों लगता है जानते हो इस दुनिया में लाख हो ऐसे लोग होंगे जिनका आपना कोई नहीं होता है और एक तुम हो जिसके पास अपनी फैमिली है जो तुमसे इतना प्यार करती है पर तुम्हें उसे कोई मतलब नहीं मुझे तुमसे कुछ कहना है साम आइम होपलिसली इन लव इद यू पर अगर तुम अपने मा के प्यार को ही नहीं समझ पाए हो तुम्हें प्यार को क्या समझोगे तुम्हें कॉन्ट्राक की पड़ी है ना कॉन्ट्राक करना है ना गिव गिमीन अमानी गिमी दा मानी अपनी मां के आज़ों कि तुम्हें कदर नहीं है ना एक दिन आएगा जब तुम पच्चता होगे पर तुम्हारे साथ कोई नहीं होगा क्या हुआ और नहीं सोड़ना बैठो मुझे आप लोगों से कुछ बात करनी है मैं और अवंतिखा कभी प्यार नहीं करते थे उसने मेरे ही कहने पर प्यार किया एक्टिंग की और शादी के दिन भाग गई और अगर सच कहूं तो उसके ऐसे बरताव का कारण मैं ही हूँ पाप किया मैंने अवंतिखा यहां से रोद्य वेचली गई वो आप लोगों से नजरे भी नहीं मिला पा रही थी जहां वो कुछी दिनों में आप सबको समझ गई थी मैं इतने सालों तक आपको नहीं समझ पाए मैं शादी कैसे करता मैं तो आप सबको दुख पहुचाना चाहता था क्योंकि तब तक और किसी भी लड़की से जरा सभी प्यार नहीं हुआ था पर उसके मुझ से दूर जाने से मुझे हैसास हुआ कि मैं आप सब लोगों के बगएर नहीं जी पाऊंगा मैं यही कहना चाहता था मेरे जैसा परिवार किस्मत वालों को ही मिलता है मैं तो आप सब की माफी का हखदार भी नहीं हूँ पर बादिका कमाफ करते नहीं हुआ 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 है I'm really sorry auntie आपको कुछ नहीं होगा आप अमेशा ऐसी रहो मैं हर दिन ये प्राठा करूगी अरसे उसे वापस लेकर आओ जाओ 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 सामी जाओ ना मैंने सब सुन लिया है कोई नहीं स्कीम मत बनाना तो तुम्हें मुझ से प्यार हो गया तुम्हें कभी ये नहीं सोचा कि मैं क्या चाहती हूँ तुम्हें बस पैसला ले लिया जवाब दो जी इसेंग सेंग अ मंदिक्ड आओ आ bill इसेंग ऄह सुन बसांव इसेंग मुझ ईटेंग इसेंग अब तुम दोनों शादी करोगे या ये भी नाटक है आजाओ मा तुम दे आओ न कहां जा रहे हूं